नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच होने वाले फ़र्स्ट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में। मैं कुछ ऐसे प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखा दूंगा जिससे कि आपको आसानी हो जाएगी अपनी एक विनिंग टीम बनाने में, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो और आखिर में ज़रूर आपको मैं ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स दिखाऊंगा जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल अर्निंग कर सकते हैं या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच फ़र्स्ट टी ट्वेंटी मैच है दोस्तों। ये ऑलरेडी तीन ओडीआई की सीरीज हो चुकी है जिसमें आयरलैंड ने एक मैच जीती थी और अफ्रीका ने एक मैच जीती थी और सीरीज ड्रॉ रही थी, जबकि एक मैच पानी से धुल गया था। तो अब बात ये फ़र्स्ट टी ट्वेंटी है दोस्तों। वेन्यू की बात करें तो द विलेज मालहाइड डुलबिन है। तो अब बात कर लेते कब ये मैच, तो नाइन्थ ऑफ नाइनटीन ऑफ जुलाई रात को साढ़े आठ बजे, यानी आज ही के दिन रात को साढ़े आठ बजे मैच होने वाला है। आप चाहे तो अगर लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर इसे लाइव स्ट्रीमिंग फ़ैन कोड पर देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। तो पिच रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे बल्लेबाजों के लिए काफ़ी अच्छी पिच है दोस्तों। साथ ही साथ अगर बात कर लेते हैं तो बल्लेबाजी तो यहाँ पे अच्छी होने ही वाली है। इसके साथ साथ यहाँ पे बाउंड्रीज काफ़ी छोटी छोटी है जिससे कि काफ़ी बड़े बड़े शॉट हमें देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि हमें फोर से ज़्यादा सिक्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाए। तो कुल मिला के यहाँ पे बैटिंग पिच है, तो जो भी टॉस जीतेगा ऑफकोर्स पहले बैटिंग का फैसला लेगा। अब बात कर लेंगे कि दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी। तो सबसे पहले बात कर लेंगे आयरलैंड के प्रोबेबल इलेवन की। तो उस वो कुछ इस तरह से रहेगी: Paul Stirling, A Barblin, K O'Brien, Shey Shane Gate Carte, Harry Tector, G Dockrell Dockrell, L Tucker, Mark Adair, Simi Singh, Josh Little और सी यंग। इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन जो आयरलैंड की है। अब बात कर लेंगे साउथ अफ्रीका के प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी: Quinton de Kock, J Malan, Markram, Bavuma, van der Dussen, David Miller या डेविड मिलर, उसके बाद W Mulder Mulder G Linde, Kagiso Rabada, Lungi Ngidi, Anrich Nortje और तहजीब शमशी। यहाँ पे एक ही यहाँ पे चेंज हो सकता है। डब्लू मुल्डेर के जगह पे लिंडे या फिर इन दोनों में से एक कोई तो भी इन रहेगा, एक इन नहीं रहेगा। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखा दूंगा जिससे कि आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या कोई दूसरा ऐप हो। सबसे पहले बात कर लेते हैं पॉल स्टर्लिंग, तो he has scored two thousand one hundred and twenty four run in seventeen seventy seven T twenty innings. इन्होंने अब तक सतहत्तर टी ट्वेंटी इनिंग्स खेली है जिसमें उनके दो हज़ार एक सौ चौबीस रन है, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। साथ ही साथ इनके एवरेज की बात करें तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट ट्वेंटी सेवन का है, यानी उनतीस पॉइंट सत्ताईस का है, जो कि काफ़ी बढ़िया है टी ट्वेंटी के हिसाब से। और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो पचानवे यानी नाइन्टी फाइव रन है। तो ज़रूर कोशिश कीजिएगा इन्हें अपने टीम में शामिल करने की। अब बात कर लेते हैं मार्करम की, तो was the player of the match in the final T twenty game against West Indies. इन्होंने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो आखिरी टी ट्वेंटी मैच हुआ था उसमें मैन ऑफ द मैच का अवार्ड इनको ही मिला था। Where the scored seventy run in forty eight game, यानी इन्होंने 48 गेंदों में 70 रन बनाए थे, जो कि काफ़ी बढ़िया थे दोस्तों, जिसकी वजह से काफ़ी मतलब इनको मैन ऑफ द मैच मिला था। ओवरऑल अगर टी ट्वेंटी करियर की इनके बात की जाए तो इनके 310 रन है, जो एवरेज की बात करें तो चौंतीस पॉइंट चौवालीस का है, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। ज़रूर कोशिश कीजिएगा इन्हें भी आप अपनी टीम में लेंगे और मैं भी जो ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स है उनमें लेने की कोशिश करूंगा। इसके बाद सिमी सिंह है, showed a lot of fight uh, uh, in the third ODI, uh, brought his first ODI century. इन्होंने जो अफ्रीका के खिलाफ तीसरा ओडीआई हुआ जो वो हारे थे, इसमें काफ़ी कोशिश की थी टीम को जिताने में। साथ ही साथ इन्होंने इस, इस मैच में अपनी ओडीआई की पहली सेंचुरी भी लगाई थी। He is an experienced, तो काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों। चौबीस टी ट्वेंटी मैचेस का इन्हें भी अनुभव है, जिसमें उनका, उनके रन 207 रन है, जो कि काफ़ी बढ़िया है, और साथ ही साथ 21 विकेटें भी इनके नाम है। यानी एक कुल मिला के ऑलराउंडर प्रदर्शन कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल करने की कोशिश कीजिएगा। इसके बाद जे लिटल की बात कर ले तो, तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अच्छे खासे मैचेस खेलते हैं और काफ़ी अच्छे रन भी बनाते हैं। तो कुल मिला के अगर इनकी बात की जाए तो इन्होंने सब साउथ अफ्रीका के खिलाफ सिर्फ दो इनिंग्स में चार विकेट्स ली थी, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और कुल मिला के इनके करियर की बात करें तो सत्रह टी ट्वेंटी मैचेस में इन्होंने ग्यारह विकेट्स हासिल किए, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और इनका बेस्ट फिगर की बात करें तो उनतीस रन देकर तीन विकेटें इन्होंने ली थी। तो ये अच्छे ऑलराउंडर है, ज़रूर पिक करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद शमशी, जी हाँ दोस्तों, तहजीब शमशी तो अभी फ़िलहाल काफ़ी अच्छे फॉर्म में, खास करके गेंदबाजी में।
Was the player of the series in the T twenty series against West Indies. West Indies के खिलाफ मैन ऑफ the series का अवार्ड इनको मिला था। He was the most economical bowler in the series. इन्होंने काफ़ी कम इकोनॉमी से बॉलिंग की थी, करीब चार रन की इकोनॉमी से गेंदबाजी की थी टी ट्वेंटी मैच में वो भी, और सात विकेट्स भी पिक की थी। तो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा था, इसी वजह से इनको मैन ऑफ the series का अवार्ड भी मिला था। तो कुल मिला के इनको भी हम हर टीम में लेने की कोशिश ज़रूर करेंगे अगर पॉइंट की दिक्कत ना आए तो। अब आखिर में बात कर लेंगे क्विंटन डिकॉक की। जी हाँ दोस्तों, ये तो इनके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी बात कर लेते हैं। Had a successful T twenty series against West Indies. जी हाँ दोस्तों, वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ इनकी सीरीज़ काफ़ी सक्सेसफुल रही थी। Where ended up to leading run scorer, he score 255 run in five matches at average as 51। यानी इन्होंने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो सीरीज़ हुई थी इसमें सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, जो कि 255 रन, और वो भी सिर्फ पाँच मैचेस में। साथ ही साथ इनका एवरेज की बात करें तो वो भी इक्यावन रन थी दोस्तों। तो काफ़ी बढ़िया दोस्तों, इन्होंने जो कि अभी आयरलैंड के खिलाफ जो आखिरी ओडीआई भी खेला था, इसमें भी इनकी मेरे ख्याल से सेंचुरी है, यानी काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में दोस्तों। इनको सिर्फ लेना ही नहीं, हमें कहीं ना कहीं कैप्टन भी बनाना है, कहीं ना कहीं आप चाहे तो वाइस कैप्टन भी इन्हें बना सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इनको पिक कीजिएगा हर मैच में। तो अब बात कर लेंगे ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स की। तो चलते हैं उसके लिए ड्रीम इलेवन के ऐप पे हम। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं। हम जो बात कर रहे हैं वो मैच वो अफ्रीका वर्सेस आयरलैंड ये है दोस्तों, इस पर हमें क्लिक करनी है। आपने अगर टीम नहीं बनाई तो आप क्रिएट अ टीम कीजिए। मैंने ऑलरेडी तीन टीम्स बना के रखी है। एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किसको मैंने लिया है और कब आखिर में बताऊंगा किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को एडिट करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ऑफकोर्स हमारे हर टीम में कीपिंग में क्विंटन डिकॉक को हम शामिल करने वाले हैं, इस वजह से हम चलते हैं अभी बैटिंग पर। तो बैटिंग में हमने पॉल स्टर्लिंग को लिया है, ए बाल बरीन को लिया है, ये भी दोनों के दोनों बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी ज़बरदस्त ओडीआई सीरीज़ रही थी इनकी। उसके बाद एडम मरकम को भी हम लेने वाले इस टीम में साउथ अफ्रीका की तरफ से, और जे मलान को भी लेने वाले। ओडीआई में, आखिरी ओडीआई में भी इन्होंने भी सेंचुरी लगाई थी। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से चार बल्लेबाजों के बाद आप ऑलराउंडर पर चलते हैं तो जी डॉकरेल को हमने इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद फुलकायो को भी हम इस टीम में लेने वाले और एस सिंह को जैसे कि हमने स्टैट्स में देखा था, काफ़ी बढ़िया स्टैट्स है इनके, तो ज़रूर इनको भी पिक करेंगे इस टीम में। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर हमने इस टीम में लिए हैं। टी ट्वेंटी का मैच है तो ऑलराउंडर ज़्यादा से ज़्यादा होना काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। तो चलते हैं गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में हमारे पास ऑफकोर्स जैसे कि मैंने कहा था तहजीब शमशी को हमने इस टीम में लिया है, जे लिटल को लिया है और तीसरे जो है एडम नोटजे को हमने लिया है। पॉइंट की दिक्कत की वजह से हम इस टीम में रबाडा को नहीं ले पाए, लेकिन आगे ज़रूर कोशिश करेंगे कि हम रबाडा को भी टीम में शामिल करें। तो इस तरह से पहली टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर मैं आपको कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन दिखा देता हूँ। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया क्विंटन डिकॉक को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और देख सकते हैं फोर्टी नाइन परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। और जे मलान इनके साथ काफ़ी बढ़िया इन्होंने भी लास्ट मैच में शतक किया था, तो इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं वाइस कैप्टन, लेकिन मुझे लगता है कि अच्छा रहेगा ये कैप्टन और वाइस कैप्टन ओपनिंग के लिए आएंगे तो मेरे ख्याल से, और अगर अच्छी साझेदारी कर देते तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में क्विंटन डिकॉक है, उसके बाद चार बल्लेबाज है हमारे पास, Paul Stirling, Aiden Markram, Barbalien, J Malan. तो इस तरह से हमारे पास तीन ऑलराउंडर भी दोस्तों, डॉकरेल, फुलकॉयो और एस सिंह को हमने इस टीम में शामिल किया। उसके बाद हमारे पास तीन गेंदबाजे गेंदबाजे तहजीब शमशी, जे लिटल और एडम नोजे। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है दोस्तों, मुझे लगता है कि ये आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इस टीम को एक बार टीम प्रीव्यू करा दिया है मैंने, तो फिर से बात करते हैं, इस टीम को सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को एडिट करके मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ दोस्तों। तो हम कीपर पे आ चुके हैं। जैसे कि मैंने बताया है कि मैं क्विंटन डिकॉक को सिलेक्ट करने वाला हूँ इस टीम में भी। आप चाहे तो किसी और को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन चलते हैं आप बल्लेबाजी पर। तो यहाँ पे भी मैंने फिर से चार बल्लेबाजों को लिया है, लेकिन यहाँ पे मैंने पॉल स्टर्लिंग को लिया है, लेकिन ए बाल बरीन को नहीं लिया है दोस्तों। आप चाहे तो इनको ले सकते हैं पॉल स्टर्लिंग की जगह पे। आ, देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कर सकते हैं आप, ज़रूर आप इनको चूज़ कर सकते हैं। आप केन ओब्रायन को भी चूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने बारबलिन को ले लिया है दोस्तों। उसके बाद अब अगर आप देख सकते हैं तो are van der Dussen को लिया है और एडम मरकम को भी लिया है। चौथे जो है एच टकर टेक्टोर को लिया है, तो ये भी काफ़ी अच्छे चार बल्लेबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। और फिर से हमने यहाँ पे तीन ऑलराउंडर्स को लिया है, डॉकरेल को तो लिया है, फुलकायो को भी लिया है और इस मैच में हमने जे लिंडे को लिया है। आ, हो सकता है कि ये चेंज हो सकते हैं टीम में, क्योंकि आ, जब ये प्लेइंग इलेवन में रहेंगे या नहीं रहेंगे, मैं ज़रूर अपने टेलीग्राम पे आपको ज़रूर कहूँगा कि क्या चेंजेस टीम में रहेंगे। तो उसके बाद चलते गेंदबाजी पर तो कगिसो रबाडा मैंने इस टीम में शामिल किया है, तहजीब शमशी को भी इस टीम में वापस लिया और जे लिटल को इस टीम में शामिल किया है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप चलते देखते हैं किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है एडम मर्क्रम को, इनके भी काफ़ी अच्छी सीरीज़ रही थी जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ है या फिर जो अभी ओडीआई में भी ठीक ठाक प्रदर्शन रहा था। इसके बाद मैंने वाइस कैप्टन बनाया है, आप चाहे तो मरक्रम के साथ मैंने पॉल स्टर्लिंग को वाइस कैप्टन बनाया। तो आप ज़रूर चेक कर देख सकते हैं, आप पॉल स्टर्लिंग के जगह पे आप मैंने बारबलिन को लिया था, लेकिन मैं मुझे लगता है कि पॉल स्टर्लिंग को भी हम इस टीम में ले सकते हैं बारबलिन के जगह पे, अगली टीम में उन्हें भी लेने की कोशिश करेंगे। तो इस टीम का कैप्टन मैंने फिर से बता देता हूँ कि एडम मर्क्रम को बनाया, पॉल स्टर्लिंग को वाइस कैप्टन बनाया। तो चलते टीम प्रीव्यू एक बार कर लेते हैं। तो इस टीम में फिर से मेरे पास डिकॉक है कीपिंग में, वही तो चार बल्लेबाज है दोस्तों, Paul Stirling, R van der Dussen, Aiden Markram और एच टेक्टर को इस टीम में शामिल किया है। तो वही हमारे पास फिर से तीन ऑलराउंडर हो जाते हैं, जे लिंडे, फुलकॉयो और डॉकरेल को हमने इस टीम में शामिल किया है। तो वही गेंदबाजी में हमने यहाँ पे कगिसो रबाडा को लिया है, एडम नोजे को नहीं लिया है, तहजीब शमशी को तो हमने फिर से रखा है दोस्तों, और जे लिटल को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है, ज़रूर आप इसको ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। एडम मर्क्रम को हमने कैप्टन बनाया तो वही कैप्टन पॉल स्टर्लिंग को बनाया। तो काफ़ी बढ़िया टीम है, ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने की कोशिश कीजिएगा। इसके बाद इस टीम को भी सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे डिकॉक को लिया है हमने कीपिंग में, लेकिन यहाँ पे मैंने पांच बल्लेबाज लिए, पॉल स्टर्लिंग, ए बार बालबरिन, उसके बाद हमने are van der Dussen और हेनरिक्स को लिया है इस बार, तो काफ़ी बढ़िया। और उसके बाद जे मलान को भी इस टीम में शामिल किया है, काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। पांच बल्लेबाज लिए, लेकिन उसकी वजह से हमारे पास ऑलराउंडर दो ही रहेंगे। इस टीम में मैंने पिटोरियस को लिया है और ए एम अडेर को लिया है। तो ये दोनों के दोनों भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर साबित हो सकते हैं अगर ये प्लेइंग इलेवन में रहे तो। नहीं तो हम ज़रूर आपको टेलीग्राम पे बता देंगे कि अगर ये नहीं है खेलते तो ज़रूर बता देंगे। तो इस तरह से दो ऑलराउंडर को लेने के बाद गेंदबाजी पर चलते तो इस बार मैंने कगिसो रबाडा और तहजीब शमशी को नहीं लिया है, इस बार जे लिट्टल को लिया है, वो सी यंग को लिया है और इंगिडी को लिया है, ताकि ये भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो कम से कम एक टीम को तो हमारे फ़ायदा हो ही सकता है, जिसकी वजह से मैंने इस टीम में ये तीन गेंदबाजों को शामिल किया है। तो इस तरह से अगर आप चाहे तो पॉल स्टर्लिंग को नहीं ले और अगर उसकी जगह पे डॉकरेल, फुलकायो, एस सिंह, लिंडे, ये सारे ऑप्शन है दोस्तों आपके पास। कगिसो रबाडा का भी एक ऑप्शन है। चार गेंदबाजों के साथ अगर आप जाना चाहे तो ज़रूर इनको भी शामिल कर सकते हैं। तहजीब शमशी को भी, नटजे को भी ले सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन है दोस्तों, तो ज़रूर आप ट्राई कर सकते हैं पॉल स्टर्लिंग की जगह पे। लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है कि आप बैटिंग में जाएंगे तो केविन ओब्रायन को ले सकते हैं, क्योंकि ये भी एक, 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 एक टीम में हमारे रहेंगे तो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो फ़ायदा हो सकता है। इस वजह से मैं अभी फ़िलहाल केविन ओब्रायन को ही इस टीम में लेता हूँ। तो फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो इस टीम का मैंने कैप्टन बनाया ए बाल बरीन को बनाया, जो कि काफ़ी बढ़िया रही थी उनकी ओडीआई की सीरीज़, काफ़ी अच्छे रन बनाए थे इन्होंने और अच्छे खासे बल्लेबाज है, तो ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं। वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने आर हेनरिक्स को बनाया, आप चाहे तो किसी और को भी बना सकते हैं, जैसे कि आप जे मलान, केविन ओब्रायन को भी बना सकते हैं, are wander Dussen को भी बना सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छी जोड़ी रहेगी और अगर सक्सेस होता तो काफ़ी आपको फ़ायदा हो जाएगा। टीम प्रीव्यू एक बार फिर से करा देता हूँ, जैसे कि कीपिंग में हमारे पास क्विंटन डिकॉक है, उसके बाद Kevin O'Brien, R Hendricks, van R van der Dussen, बा, बालबरीन, उसके बाद जे मलान। इस तरह से पांच बल्लेबाज और एक कीपर हमारे पास है दोस्तों। उसके बाद हमारे पास दो ऑलराउंडर प्रेटोरियस और एम मदीर। तो इस तरह से हमारे पास दो ऑलराउंडर के बाद तीन गेंदबाज है, सी यंग, लुंगी इंगिडी और जे लिटल। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये टीम स्मॉल लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी, क्योंकि थोड़ा रिस्क लिया है मैंने यहाँ पे, लेकिन आप चाहे तो ज़रूर इस ग्रैंड लीग के लिए भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस तरह से ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है। कप्तान मैंने बार्लिन को बनाया और वाइस कैप्टन हेनरिक्स को बनाया, तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर इस पर भी दाव लगा सकते हैं। तो इस टीम को अभी हम सेव कर लेते हैं और अब आखिर में ज़रूर कहूँगा अगर आप चाहें तो कुछ चेंजेस तीनों टीमों में कर सकते हैं और मेरे कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर आप सहमत नहीं तो वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सोच समझ कर बनाई हुई टीम है, तो इस पर आप ज़रूर दाव लगा सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो और ये टीम्स काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ आ, मुझे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।